हेलो एवरीवन, तो आज हम एक ऐसी डेजर्ट बनाएंगे जिसको बनाने में आपको हार्डली पाँच से छः मिनट लगेंगे और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में आप इसको बनाकर तैयार कर पाएंगे। मैंने इसको नाम दिया है rasmalai crush. आप चाहें तो इसको रबड़ी या फिर कुछ और भी बोल सकते हैं, बट ये इतनी टेस्टी होती है, आप इसको एक बार बनाएंगे ना, ये फटाफट से बनकर तैयार होती है। आप इसको व्रत के लिए भी बना सकते हैं और प्लस किसी भी ओकेज़न पर आप इसको बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस पर हम एक फ्राई पैन रखेंगे और उसमें हम चार कटोरी दूध डालेंगे। यहाँ पर मेज़रमेंट के लिए कोई भी कटोरी आप सेट कर लें। तो ये तीन और ये चार, तो चार कटोरी दूध डाल दिया है मैंने। गैस को ऑन करेंगे और अब हम इसको चलाते हुए पकाएंगे। इसको चलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये नीचे लग सकता है। और जब आप ये रेसिपी बनाएं तो ध्यान रखें कि जो बर्तन है उसकी जो तली है वो थोड़ी हैवी होनी चाहिए, क्योंकि दूध की आइटम जो भी हम बनाते हैं उसको नीचे लगने का ना डर रहता है, तो इसलिए आप हैवी तली का ही बर्तन इस्तेमाल करें। तो ये देखिए दूध में उबाल आने लगा है। तो अब हम क्या करेंगे, कटोरी में दस से पंद्रह केसर के धागे लेंगे और ये थोड़ा सा गर्म दूध लेकर लगभग दो चम्मच, बड़े चम्मच यहाँ पर इस्तेमाल किए हैं, इसको भिगो लेंगे ताकि जो केसर है वो अच्छे से फूल जाए और उसका जो कलर है वो भी अच्छे से आ जाए। तो अब हमें इस, इसको पकाना है। तो हमें इसको कितना रिड्यूस करना है, तो टोटल हमने यहाँ पर चार कटोरी दूध लिया है, तो हम इसको एक कटोरी रिड्यूस कर लेंगे। तो इसको हम कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आपके पास अगर टाइम है तो आप इसको हाई फ्लेम करके कंटिन्यूस चलाते रहें, अगर आपके पास समय नहीं है तो फ्लेम को एकदम लो कर दें और लो फ्लेम पर इसको रिड्यूस होने दें। तो आप इसको बीच बीच में ऐसे चलाते रहें और अगर आप इसको हाई फ्लेम पर पका रहे हैं तो आप इसको कंटिन्यूस चलाएं। तो पाँच से छः मिनट में ये जो है एक कटोरी और रिड्यूस हो जाएगा और तब तक हम इसमें चीनी डाल देते हैं। तो यहाँ पर चार चम्मच चीनी का मैंने इस्तेमाल किया है, क्योंकि चार चम्मच सॉरी चार कटोरी दूध हमने लिया था, तो चार बड़े चम्मच चीनी हम इसमें डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चीनी डाल दी है मैंने और हम इसको वापस से थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। इसको ऐसे चलाते रहें। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें। बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स मुझे बोलते हैं कि आपकी जो नोटिफिकेशन है वो मुझे नहीं आती है, तो इसके लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना होगा। तो आप ध्यान रखें कि बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो मेरे लिए बहुत मोटिवेशन होता है और मुझे बहुत ही खुशी मिलती है जब आप कमेंट करके मुझे बताते हैं। तो यहाँ पर दूध जो है वो रिड्यूस हो गया है और यहाँ पर ना मैंने एक कटोरी पनीर लिया है, उसी कटोरी से नाप कर पनीर को या तो आप हाथ से क्रश कर लें या फिर इसको मोटी तरफ से कद्दूकस कर लें। तो यहाँ पर ये जो पनीर है थोड़ा थोड़ा करके हम ऐसे दूध में डाल देंगे। पनीर डालते हुए आप फ्लेम को लो कर लें। तो अब हम इसको फिर से पकाना है, बस पाँच से छः मिनट, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। तो पाँच से छः मिनट में जो हमारी rasmalai crush है वो थोड़ी थिक होने लगेगी। तो इस तरह से चलाते हुए आप इसको पका लें। दोस्तों ये जो रेसिपी आज हम बना रहे हैं, जब आप इसको खाएंगे तो आपको एकदम रसमलाई जैसा टेस्ट आएगा, क्योंकि रसमलाई बनाने में हम यही इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं, बस वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग होती है। लेकिन आप जब भी आपको झटपट रसमलाई खाने का मन हो या फिर आपकी किसी पार्टी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको बहुत सारा खाना बनाना है और आपको कोई डेजर्ट भी बनानी है, तो आप इसको डेफिनेटली ट्राई कीजिए। आपकी तो वाहवाही हो जाएगी पार्टी में, इतनी आसान और इतनी टेस्टी डेजर्ट। और ये ना व्रत के लिए भी एकदम परफेक्ट डेजर्ट है, बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और बहुत इसको ठंडा करके जब खाते हैं तो एकदम रसमलाई के जैसी लगती है। तो चलिए ये जो दूध है अभी काफ़ी उबल गया है, ये देखिए अच्छे से जो पनीर है वो इसमें मेल्ट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ये लगभग बनकर तैयार है तो गैस के फ्लेम को लो कर देते हैं और ये केसर वाला दूध इसमें डाल देते हैं। तो केसर वाला दूध डालकर एक बार इसको चला दें ताकि जो कलर है वो अच्छे से पूरे दूध में मिक्स हो जाए। तो इसका जो येलोइश कलर है वो बहुत प्यारा लगता है, एकदम डिवाइन कलर लगता है। तो आप इसको भोग के लिए भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये जो है ये लगभग बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है जो बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है तो आप डालिए, अदरवाइज़ आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो एक बार मिला देंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालने बाकी हैं तो हम यहाँ पर डाल देंगे। ये मैंने ना एक पिंच काली मिर्च इसमें डाली है, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे लोगों को ना ऐसी ठंडी वाली डेजर्ट खाने से कफ़ की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप इसमें थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, लगभग एक पिंच, तो आपको वो प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो ये जो छोटे छोटे टिप्स मैं देती रहती हूँ, ये मैं खुद फॉलो करती हूँ, इसके लिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये जो हमारी डेजर्ट है बनकर तैयार हो गई है। ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिए हैं हमने। अब हम क्या करेंगे, पहले इसको रूम टेम्परेचर तक ठंडा करेंगे और रूम टेम्परेचर पर ठंडा करने के बाद हम इसको फ्रीज़ में रखेंगे। तो फ्रीज़ में जब ये एकदम से ठंडी हो जाए तब हम इसको ठंडी ठंडी सर्व करेंगे। यहाँ पर दिखा देती हूँ आपको, ये फ्रीज़ में कुछ घंटे रखने के बाद खुद से ही इतनी थिक हो गई है, एकदम गाढ़ी हो गई है और आपकी जो rasmalai crush है वो बनकर तैयार है। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे मज़ेदार रेसिपी के।